Mishra. आज हम डिस्कस कर रहे हैं class twelfth NCERT exercise 1.1 का question number one. Question number one समझने के पहले हमें तीन प्रॉपर्टी को समझना होगा। पहली प्रॉपर्टी है रिफ्लेक्सिव, दूसरी है सिमेट्रिक और तीसरी है ट्रांजिटिव। अब रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी क्या है इसको समझें तो रिफ्लेक्सिव का मतलब होता है कि अगर एक एलिमेंट का अपने एलिमेंट से क्या रिलेशन है, ये कहलाता है रिफ्लेक्सिव। जैसे हम मान लेते हैं एक कंपोनेंट है एक्स और एक कंपोनेंट है एक्स, अगर ये दोनों आर को बिलोंग करते हैं तो ये क्या कहलाता है रिफ्लेक्सिव। अब इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे मान लेते हैं ब्रदर, जो ब्रदर का रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव कहलाता है। क्यों? क्योंकि हर ब्रदर, हर व्यक्ति अपना भाई होता है, तो यहाँ से ये प्रॉपर्टी रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। लेकिन जो फादर का रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव नहीं होता। कैसे? एफ और जो एफ है वो रिफ्लेक्सिव नहीं होगा क्योंकि कोई भी व्यक्ति अपना फादर नहीं होगा। तो इस तरह से ये रिलेशन, फादर का रिलेशन, मदर का रिलेशन, ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव नहीं है। लेकिन ब्रदर का रिलेशन, सिस्टर का रिलेशन, फ्रेंड का रिलेशन, ये रिफ्लेक्सिव है। तो रिफ्लेक्सिव को प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि उस ऑब्जेक्ट का उसी ऑब्जेक्ट से जो रिलेशन है वो कहलाता है रिफ्लेक्सिव। अगर इसको मैथमेटिकल फॉर्म में हम देखें तो जैसे one one, two two, two two, three three, four four, similar चीज़ें हैं। ये सिमिलर चीज़ें कह अगर किसी भी सेट में है तो वो रिफ्लेक्सिव कहलाएगा। इसी तरह से रिलेशन में जैसे हमने बताया कि ब्रदर का रिलेशन, सिस्टर का रिलेशन और फ्रेंड का रिलेशन, ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन है। तो जिसमें ये, ये, ये मैथमेटिकली कॉन्सेप्ट है, ये मैथमेटिकली कॉन्सेप्ट अगर फुलफिल हो रहा है तो वो रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी को फॉलो करता है, अदरवाइज फॉलो नहीं करेगा। दूसरी प्रॉपर्टी होती है सिमेट्रिक। सिमेट्रिक प्रॉपर्टी क्या कहलाती है? सिमेट्रिक प्रॉपर्टी कहलाती है कि एक्स का वाई के साथ जो रिलेशन है वही रिलेशन वाई का एक्स के साथ होना चाहिए। ये अगर कोई रियल नंबर में है तो ये प्रॉपर्टी सिमेट्रिक कहलाती है। अगर इसको यदि मैथमेटिकल फॉर्म में समझें तो अगर कोई मान लीजिए सेट है वन टू, ये कोई रियल नंबर कोई रिलेशन को फॉलो करता है और इसका अपोजिट टू वन भी अगर उस रिलेशन को फॉलो करता है तो ये सिमेट्रिक कहलाएगा। ये हो गया डिजिटल, डिजिट के रूप में। अब यदि रिलेशन के रूप में देखें तो जैसे एक ब्रदर दूसरे ब्रदर का, ये इसका ब्रदर कहलाएगा, ये इसका ब्रदर कहलाएगा। लेकिन अगर हम ब्रदर और सिस्टर का कॉम्बिनेशन देखें तो ये जो है सिमेट्रिक कॉम्बिनेशन नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? जैसे मान लेते हैं कि एक्स जो है, एक्स वाई का ब्रदर है, लेकिन वाई भी एक्स का ब्रदर हो ये कंपलसरी नहीं है, क्योंकि हो सकता है एक्स जेंट्स हो और वाई लेडीज हो, तो एक्स वाई का ब्रदर हो गया। लेकिन अगर वाई लेडीज है और एक्स जेंट्स है तो वाई एक्स का फिर ब्रदर नहीं होगा, सिस्टर हो जाएगा। तो इसलिए ब्रदर और सिस्टर का रिलेशन ये सिमेट्रिक रिलेशन नहीं है। इसी तरह से और हम ले सकते हैं, जैसे मान लेते हैं फ्रेंड का रिलेशन, तो फ्रेंड का रिलेशन ये सिमेट्रिक रिलेशन है। कैसे? अगर एक्स वाई का फ्रेंड है, इसका एक रिलेशन है, तो वाई भी एक्स का फ्रेंड होगा, ये भी एक रिलेशन है। लेकिन यदि हम मदर का रिलेशन देखें तो मदर का रिलेशन जो है ये सिमेट्रिक रिलेशन नहीं है। कैसे? जैसे मान लीजिए एक्स का मदर यदि वाई है तो वाई का मदर एक्स होगा, ये बिल्कुल गलत बात है। तो मदर का रिलेशन जो है ये सिमेट्रिक रिलेशन नहीं है, लेकिन ब्रदर ब्रदर और सिस्टर सिस्टर फ्रेंड फ्रेंड का रिलेशन ये सिमेट्रिक रिलेशन है। और मैथमेटिकल में हमने आपको बता ही दिया कि जैसे अगर थ्री फोर are को बिलोंग करता है तो फोर थ्री भी आर को बिलोंग करना चाहिए, ये सिमेट्रिक रिलेशन है। अब इसके बाद हम देखेंगे ट्रांजिटिव। अब ट्रांजिटिव रिलेशन क्या होता है? तो जैसे मान लीजिए एक्स और वाई ये एक सेट है जो कि रिलेशन are को फॉलो करता है, और वाई जेड जो है ये एक रिलेशन are को फॉलो करता है। तो अगर एक्स जेड को फॉलो करने लगे, अगर ये सिचुएशन फॉलो हो जाती है तो इसे ट्रांजिटिव रिलेशन कहते हैं। अब इसको एग्जाम्पल से समझ लीजिए। जैसे मान लेते हैं वन टू जो है एक सेट है जो आर को फॉलो करता है, और टू थ्री एक ऐसा सेट है जो आर को फॉलो करता है। अब आप देख सकते हैं यहां पर कि जो टू है ये दोनों में कॉमन है, तो कॉमन पॉइंट को यदि हम हटा दें, जैसे यहां पर बाई कॉमन पॉइंट था इसको हमने हटा दिया, तो एक्स और जेड रिलेशन बना आर का। तो वन और थ्री जो है अगर आर का रिलेशन है, अगर ये कंडीशन फुलफिल हो जाती है तो ट्रांजिटिव रिलेशन कहलाता है। और अगर रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों रिलेशन फुलफिल होते हैं तो उसे इक्विवेलेंट रिलेशन कहा जाता है।
अब इसको हम डिजिटल फॉर्म में समझ लिए, अब हम इसको रिलेशन फॉर्म में देखेंगे। जैसे मान लीजिए एक्स वाई का फ्रेंड है, ये एक रिलेशन है, और वाई जो है जेड का फ्रेंड है, ये एक रिलेशन है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर कॉमन पॉइंट को हटा दिया जाए तो एक्स जेड का भी फ्रेंड ही होगा, ये एक रिलेशन स्टेब्लिश हो गया। तो यहाँ फ्रेंड का जो रिलेशन है वो ट्रांजिटिव रिलेशन हो गया। अब एक दूसरा रिलेशन लेते हैं, मान लेते हैं एक्स का फादर वाई है, ये एक रिलेशन हो गया, और वाई का फादर जेड है, ये एक दूसरा रिलेशन हो गया। लेकिन आप देख सकते हैं कि एक्स का फादर, वो एक्स का जो फादर है वो जेड नहीं होगा, वो क्या होगा, ग्रैंड फादर होगा। इसका मतलब ये रिलेशन फुलफिल नहीं होगा, ग्रैंड फादर होगा। एक्स का फादर वाई है और वाई का फादर यदि जेड है तो एक्स जो है, जेड जो है वो एक्स का फादर नहीं होगा, ग्रैंड फादर होगा। तो यहाँ ये फादर का जो रिलेशन है वो ट्रांजिटिव रिलेशन नहीं कहलाएगा। एक और रिलेशन ले लेते हैं, जैसे एक्स का मदर यदि वाई है, ये एक रिलेशन है, एक सेट को फॉलो करता है, और वाई का मदर जेड है, तो आप देख सकते हैं ये अगर एक रिलेशन है तो यक्स जो यक्स का मदर जेड होगा, ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि जो अब जेड है वो यक्स की नानी हो जाएगी। तो इस तरह से ये रिलेशन भी ट्रांजिटिव रिलेशन नहीं है। अब हम एक दूसरा रिलेशन लेते हैं, मान लेते हैं एक्स का भाई वाई है और वाई का जो ब्रदर है वो जेड है, तो आप देख सकते हैं यहां पर कि एक्स का ब्रदर भी जेड होगा। तो ब्रदर का रिलेशन इस तरह से ट्रांजिटिव रिलेशन कहलाता है। और यदि हम रिफ्लेक्सिव में देखें तो एक्स का ब्रदर यक्स होता है, ये बिल्कुल सही है, हर व्यक्ति अपना भाई होता है। तो ब्रदर का रिलेशन एक ट्रांजिटिव रिलेशन है, सिमेट्रिक रिलेशन है और रिफ्लेक्सिव रिलेशन है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन। तो यहां हम सबसे पहले देखेंगे क्वेश्चन नंबर वन। यहां दिया हुआ है एक रिलेशन है जिसमें ए दिया हुआ है वन टू थ्री से लेके फोर्टीन तक, और हमें कंडीशन दिया है three x minus y equal to zero. इसको हम सॉल्व करेंगे। अब यहाँ गिवन है r equal to x y और three x minus y equal to zero. यहाँ पर ए की वैल्यू दिया है, ए कोई सेट है जिसमें दिया है वन टू थ्री से लेके फोर्टीन तक। अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि यदि हम x की जगह वन पुट करें और y की जगह यदि हम थ्री पुट करें तो हमारा आंसर ज़ीरो आ जाएगा। तो इस तरह से वन और थ्री एक सेट हो गया। दूसरी तरह से यदि हम x की जगह टू पुट करें और y की जगह सिक्स पुट करें तो भी आंसर ज़ीरो हो जाएगा, इसलिए एक दूसरा सेट मिल गया टू सिक्स। इसी तरह से यदि हम x की जगह थ्री लें और y की जगह नाइन लें तब भी हमें ज़ीरो मिलेगा इसमें अगर हम पुट करते हैं तो ये भी एक आपका सेट हो गया। फिर यदि हम x की जगह फोर लें और y की जगह ट्वेल्व लें तब भी आप इसमें यदि पुट करेंगे तो फोर करेंगे तो फोर थ्री या ट्वेल्व और y की जगह ट्वेल्व ज़ीरो आएगा। ये भी कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। अब इसके बाद कोई कंडीशन फुलफिल नहीं होगा। क्यों? अगर हम x की जगह फाइव लेते हैं तो फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन होगा, तो हमें ज़ीरो करने के लिए y की वैल्यू फिफ्टीन लेना पड़ेगा। लेकिन जो एक ही कंडीशन दिया है उसमें यह लिखा हुआ है कि x और y की वैल्यू फोर्टीन से अधिक हम नहीं ले सकते, तो x तो हम फाइव लेंगे लेकिन y हमें फिफ्टीन लेना पड़ेगा, तो y की वैल्यू इस लिमिट से बाहर हो रहा है, इसलिए आगे की वैल्यू हम काउंट नहीं करेंगे। अब हम देखते हैं रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टीज में। तो हमने आपको बताया था कि अगर x x are को बिलोंग करता है तो वो रिफ्लेक्सिव कहलाएगा, लेकिन इस तरह की कोई भी पेयर यहां पर अवेलेबल नहीं है। हमने डिजिट में बताया था कि अगर one one two two three three four four five five six six अगर सिमिलर डिजिट अवेलेबल है तो रिफ्लेक्सिव कहलाएगा। आप इस सेट में देख सकते हैं कोई भी one one two two three three four four करके सेट नहीं है, इसलिए x belong to x वाला जो प्रॉपर्टी है one one two two three three ये इस सेट पर अवेलेबल नहीं है, इसलिए ये रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं करेगा। अब हम देखते हैं सिमेट्रिक। तो सिमेट्रिक में यदि एक्स वाई एक सेट are को बिलोंग कर रहा है तो बाई एक्स भी आर को बिलोंग करना चाहिए, तब वो सिमेट्रिक होगा। लेकिन इस तरह की कंडीशन सेट में नहीं दिया हुआ है। देखिए आप यहां से देख सकते हैं, जैसे वन थ्री तो दिया हुआ है लेकिन थ्री वन नहीं दिया हुआ है। इसी तरह से टू सिक्स दिया हुआ है पर इसका उल्टा सिक्स टू नहीं दिया हुआ है, इसलिए ये सिमेट्रिक रिलेशन को फॉलो नहीं करेगा। जब ये रिलेशन फॉलो नहीं करेगा इसका मतलब इस तरह का कोई पेयर अवेलेबल नहीं है और ये सिमेट्रिक नहीं है। ध्यान रखना, इसी लैंग्वेज से चैप्टर वन के सभी क्वेश्चन को लिखना है, इसका राइटिंग इसी प्रोसेस में करना है, ध्यान रखना है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी ट्रांजिटिव। तो ट्रांजिटिव में अगर एक्स वाई कोई सेट है जो आर को बिलोंग करता है और बाई जेड जो है वो आर को बिलोंग करता है, हमने प्रॉपर्टी में आपको बताया है कि कॉमन चीज को हटा दीजिए तो क्या बचेगा एक्स जेड। अगर वो भी आर को बिलोंग करता है तो वो ट्रांजिटिव कहलाएगा, अदरवाइज नहीं कहलाएगा।
अब जैसे देखिए अगर वन थ्री आर को बिलोंग करता है और थ्री नाइन भी आर को बिलोंग करता है, तो कॉमन पॉइंट अगर हटा दीजिए थ्री, तो वन नाइन are को बिलोंग अगर नहीं कर रहा है तो ये ट्रांजिटिव नहीं होगा। जैसे यहां देखिए, यहां आप देख सकते हैं कि जो वन थ्री है ये आर सेट में दिया हुआ है, फिर थ्री नाइन ये भी आर सेट में दिया हुआ है, पर क्या इस आर के सेट में वन नाइन दिया है क्या? नहीं दिया है। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव रिलेशन को फॉलो नहीं कर रहा है। तो इस तरह से ये जो रिलेशन है ये ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। तो जो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है ये ना तो रिफ्लेक्शन को, रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है, ना तो सिमेट्रिक प्रॉपर्टी को, और ना ही ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन राइट किया है उसी तरह से इसकी लोक लिखने की प्रोसेस सेकंड की भी है। अब इसमें दिया हुआ है x y y equal to x plus five, x की वैल्यू फोर से कम होनी चाहिए, तो जब फोर से कम होगी तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी वन टू थ्री। अब एक्स की जगह वन करेंगे तो बाई सिक्स आएगा, इसका मतलब एक आपको सेट मिल गया वन सिक्स। फिर जब x की जगह टू पुट करेंगे यहां पर तो y इक्वल टू सेवन आएगा, तो इसका मतलब दूसरा का सेट हो गया टू सेवन। फिर x की जगह थ्री पुट करेंगे तो फाइव आए, फाइव प्लस थ्री एट आएगा, तो ये हो जाएगा थ्री एट। अब इसको हमें तीनों प्रॉपर्टी को देखना है। तो रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी क्या कहलाता है, जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया कि if x belong to x R तो ये रिफ्लेक्सिव होगा, मतलब रिफ्लेक्सिव में one one two two three three four four होना चाहिए। आप इस सेट में देख सकते हैं one one two two three three नहीं है, इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। अब इसके बाद हम देखेंगे ट्रांजिटिव लैंग्वेज, आप इसी तरह से लिख सकते हैं जैसा कि हमने बताया। अब सॉरी, अभी हम देखेंगे सिमेट्रिक। तो सिमेट्रिक जब हम देखेंगे लैंग्वेज इसकी बिल्कुल फर्स्ट की तरह लिखना है। अब अगर मान लीजिए एक्स वाई आर को बिलोंग करता है तो वाई एक्स भी आर को बिलोंग करना चाहिए। अब जैसे यहाँ वन सिक्स जो है ये आर को बिलोंग कर रहा है, आप देख सकते हैं, लेकिन आप ये भी देख सकते हैं कि जो सिक्स वन है ये इस सेट में अवेलेबल नहीं है, आर में अवेलेबल नहीं है। इसका मतलब वन सिक्स है पर सिक्स वन नहीं है, इसका मतलब कि ये पेयर जो है सिमेट्रिक नेचर को भी फॉलो नहीं कर रहा है। अब थर्ड है ट्रांजिटिव। तो हमने बताया कि if x y belong to R, y z belong to R, तो एक्स जेड X Z belong to R. अगर ये प्रॉपर्टी फॉलो हो रहा है तो ट्रांजिटिव है, अदरवाइज नहीं है। आप देख सकते हैं सेट में जो ये आर दिया हुआ है कि यहाँ पर वन सिक्स तो आर को बिलोंग कर रहा है, आप देख सकते हैं बड़े आराम से। लेकिन इसके बाद जैसे एक्स बाई में बाई जेड होना चाहिए, जैसे वन सिक्स में सिक्स का कोई दूसरा डिजिट है ही नहीं। जैसे यहाँ बाई सेकंड पोर्शन पे है, जैसे आप देख सकते हैं बाई यहाँ सेकंड पार्ट में है और यहाँ बाई फर्स्ट में है। तो जैसे यहाँ सिक्स सेकंड में है तो सिक्स यूनिट पहले होना चाहिए, तो यहाँ कोई ऐसा है ही नहीं। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव नेचर को फॉलो नहीं कर रहा। लैंग्वेज लिखेंगे if X Y belong to R, Y Z belong to R, then X Z belong to R, then it is transitive, but there is no such pair available in R, so R is not transitive. क्योंकि इस तरह का पेयर है ही नहीं, इसलिए वो ट्रांजिटिव नहीं है, और जब वो ट्रांजिटिव नहीं है तो इक्विवेलेंट रिलेशन को फॉलो नहीं करेगा। तो इस तरह से हमने सेकंड रिलेशन बता दिया। अब थर्ड रिलेशन देखिए, इसको हम समझा देते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि एक्स वाई जो है ये Y is divisible by X, तो जब वाई अगर एक्स का डिविजिबल है तो अगर डिविजिबल है तो हम देख सकते हैं वन वन का डिविजिबल होता है, टू टू का डिविजिबल होता है, थ्री थ्री का डिविजिबल होता है, फोर फोर का डिविजिबल होता है। लैंग्वेज आप जैसा हमने फर्स्ट सेकंड बताया उसी तरह से लिख सकते हैं। फोर फोर का डिविजिबल होता है, फाइव फाइव का डिविजिबल होता है, सॉरी फाइव फाइव का डिविजिबल होता है। द सिमिलर होने के कारण ये रिफ्लेक्सिव नेचर को फॉलो करेगा। अब इसकी जो दूसरी प्रॉपर्टी है सिमेट्रिक, तो सिमेट्रिक में भी आप देख सकते हैं कि अगर कि देख सकते हैं कि वन जो है टू का डिवाइड होता है और टू जो है मतलब फोर का टू जो है फोर को डिवाइड कर देगा। अब यहाँ से देख सकते हैं तब वन फोर को भी डिवाइड करेगा, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी होगा, लेकिन ये सिमेट्रिक, सिमेट्रिक ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि टू जो है फोर को डिवाइड करता है लेकिन फोर टू को डिवाइड नहीं करता। अब आप सोच रहे होंगे कि फोर टू में फोर को डिवाइड करेंगे तो पॉइंट में आएगा, लेकिन आंसर पॉइंट में नहीं आना चाहिए, इंटीजर में आना चाहिए। इसलिए ये प्रॉपर्टी सिमेट्रिक प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं करेगा, लेकिन ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा। इसका जो आर बनेगा तो कैसे बनेगा? One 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 two one three one four one five one six, फिर two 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 four two six, फिर three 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 six four four, फिर फाइव फाइव, फिर सिक्स सिक्स। क्योंकि जो इसमें दिया है कि जो एक्स और वाई है, तो इसका मतलब ये हो गया कि वाई जो है एक्स से डिवाइड हो रहा है। हम टू थ्री नहीं ले सकते हैं क्योंकि थ्री जो है टू से डिवाइड नहीं होता, अब पॉइंट काउंट नहीं होगा, तो इसलिए सेकंड वाला पार्ट सिमेट्रिक नहीं होगा, बाकी रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव होगा। अब देखते हैं अपन फोर वाला क्वेश्चन। तो फोर वाला क्वेश्चन दिया हुआ है, फोर्थ वाला, कि x माइनस वाई क्या है, इंटीजर है। अब इंटीजर कुछ भी हो सकता है, तो अगर हम सिमेट्रिक लेते हैं तो ये हो जाता है x x belong to R. अब हम x की जगह x और y की जगह x करेंगे तो x माइनस वाई जीरो हो जाएगा और जीरो एक इंटीजर है, इसका मतलब ये सिमेट्रिक को फॉलो करेगा। अब दूसरी बात हम लेते हैं, वो सॉरी रिफ्लेक्सिव को फॉलो करेगा। अब हम लेते हैं सिमेट्रिक। तो अगर मान लीजिए x why are को फॉलो करता है तो वाई एक्स भी आर को फॉलो ही करेगा। क्यों? यदि हमने ले लिया है वन वन जीरो तो फिर इसको उल्टा करेंगे तब भी वन वन जीरो ही आएगा। अगर हमने ले लिया वन टू तो टू माइनस वन टू तो वन टू करेंगे तो one minus two minus one आएगा, इंटीजर ही आएगा। अब इसका टू वन कर देंगे, जैसे मान लीजिए हमने एक सेट ले लिया वन टू, अब इसमें पुट करेंगे तो वन माइनस टू करेंगे इस कंडीशन के अकॉर्डिंग, एक्स माइनस वाई के अकॉर्डिंग, तो वन माइनस टू करेंगे माइनस वन आएगा, इंटीजर आएगा। अब अगर टू वन कर देंगे तब भी, अगर टू माइनस वन करेंगे तब भी इंटीजर आएगा। इसका मतलब वन टू और टू वन दोनों इंटीजर आ रहे हैं, इसका मतलब ये सिमेट्रिक भी है। अब चलते हैं अपन ट्रांजिटिव। तो ये ट्रांजिटिव भी होगा क्योंकि आप देख सकते हैं कि अगर एक्स वाई, एक्स वाई जो है, एक्स वाई अगर आर को बिलोंग करता है मतलब एक्स माइनस वाई इंटीजर है। फिर अगर वाई जेड आर को बिलोंग करता है तो इसका मतलब होता है वाई माइनस जेड भी इंटीजर है। अब आप समझ सकते हैं कि यदि हम एक्स जेड लेते हैं और ये आर को बिलोंग करता है तो यहाँ से भी अगर एक्स माइनस जेड करेंगे तो वो भी इंटीजर ही होगा, इसलिए ये ट्रांजिटिव हो जाएगा। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है इसलिए हम इसको काफ़ी शॉर्टकट में बता रहे हैं, आप समझ सकते हैं लिखाना कैसे, ये हमने दो क्वेश्चन से बता दिया है। अब फिफ्थ में देखना है ए वाला पार्ट, तो X Y work at the same place, तो X X belong to R, क्योंकि और जहां हम काम करेंगे वहां हम काम करेंगे, यक्स यक्स मतलब X Y work at the same place, मतलब यक्स और X work at the same place, बिल्कुल सही बात है, इसलिए रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। फिर यक्स वाई अगर सेम प्लेस पे करता है तो वाई एक्स भी सेम प्लेस पे करेगा। इसका मतलब अगर X Y belong to R है तो वाई एक्स बिलोंग टू भी आर होगा, क्योंकि अगर एक्स वाई एक साथ काम करता है तो वाई एक्स भी काम करता है। अब इसके साथ ट्रांजिटिव भी सही होगा, क्योंकि ट्रांजिटिव का मतलब होता है कि अगर एक्स why are को बिलोंग करता है मतलब एक्स वाई एक साथ काम करता है, और वाई जेड आर को बिलोंग करता है मतलब वाई जेड एक साथ काम करता है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक्स जेड भी एक साथ काम करेगा, ये भी आर को बिलोंग करेगा, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी हो जाएगा। तो इस तरह से जो पहला पार्ट है ए का, ये रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव और सिमेट्रिक दोनों हो, तीनों होगा। फिर नेक्स्ट है X Y live in the same locality, same question, जैसे सेम प्लेस है वो सेम लोकेलिटी हो गया। अब ये सी है तो इसमें लिखा है X is exactly seven centimetre taller, ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक्स बिलोंग टू एक्स संभव नहीं है। क्यों संभव नहीं है? क्योंकि एक्स एक्स से सात सेंटीमीटर बड़ा हो ही नहीं सकता, हर व्यक्ति अपने बराबर होता है, बड़ा नहीं होता, इसलिए रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। फिर ये सिमेट्रिक भी नहीं होगा, क्योंकि अगर एक्स वाई आर को बिलोंग करता है, इसका मतलब एक्स जो है वाई से बड़ा है, तो फिर जो वाई एक्स है वो आर को बिलोंग नहीं करेगा, क्योंकि वाई फिर एक्स से बड़ा नहीं हो सकता। अगर यहाँ वाई बड़ा है तो यहाँ एक्स बड़ा नहीं हो सकता, भाई एक ही बड़ा होगा ना। अगर एक्स वाई में से वाई बड़ा है तो वाई एक्स में से एक्स बड़ा नहीं होगा, इसलिए ये सिमेट्रिक भी नहीं है। लेकिन ये ट्रांजिटिव जरूर होगा। ट्रांजिटिव क्यों होगा? क्योंकि X bill X Y belong to R, मतलब वाई बड़ा है सात centimetre, Y belong to Z, तो इसका मतलब जेड भी बड़ा है सात सेंटीमीटर, तो एक्स बिलोंग टू जेड। दोस्तों ये ट्रांजिटिव भी नहीं होगा, क्योंकि एक्स जेड से तो बड़ा होगा लेकिन सेवन सेंटीमीटर बड़ा नहीं होगा। फिर अगर बाई एक्स से सेवन सेंटीमीटर है बड़ा और बाई जेड से सेवन सेंटीमीटर बड़ा है, तो एक्स जो है मतलब जो जेड है वो एक्स से फोर्टीन सेंटीमीटर बड़ा होगा, इसलिए ट्रांजिटिव नहीं होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, X is wife of Y, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। इसलिए रिफ्लेक्सिव नहीं होगा क्योंकि एक्स एक्स का वाइफ नहीं हो सकता, इसलिए ये रिफ्लेक्सिव भी नहीं है। फिर अगर एक्स वाई का वाइफ है तो वाई जो है वो एक्स का वाइफ नहीं होगा, इसलिए ये सिमेट्रिक भी नहीं होगा। अब थर्ड केस आता है क्या, रिफ्लेक्सिव। तो रिफ्लेक्सिव में देख सकते हैं कि अगर एक्स इज वाई का वाइफ है और वाई जो है जेड का वाइफ है, तो जो एक्स है वह जेड का वाइफ नहीं होगा, इसलिए ये प्रॉपर्टीज ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी दिया हुआ है X is father of Y, तो ये रिफ्लेक्सिव भी नहीं होगा क्योंकि एक्स एक्स का फादर नहीं हो सकता, इसलिए ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। फिर आप देख सकते हैं कि एक्स अगर वाई, अगर एक्स वाई का फादर है तो वाई जो है एक्स का फादर नहीं होगा, वो सन हो जाएगा, इसलिए ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए सिमेट्रिक भी नहीं है। और फ्रेंड्स ये जो है ना, ये ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी भी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि अगर एक्स जो है वाई का फादर है और जो वाई जो है, ये हमने एग्जाम्पल में भी बताया था, जेड का फादर है, तो जो एक्स जो है वो जेड का फादर नहीं होगा, वो ग्रैंडफादर में आ जाएगा, इसलिए ट्रांजिटिव नेचर शो नहीं करेगा। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो रही थी, इसलिए हमने शॉर्टकट में एक्सप्लेन किया। फर्स्ट और सेकंड को हमने डिटेल में राइट कर दिया। इसी प्रकार से पूरे क्वेश्चन लिखना है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। Thank you very much.